नमस्कार, मैं राजमोहन तिवारी, आप देख रहे हैं Bihari news. बिहार के 21 जुलाई का corona update बिहार स्वास्थ्य विभाग ने जारी कर दिए हैं। आंकड़े के मुताबिक पिछले 24 घंटे में 1109 केस, 1109 नए कोरोना पॉजिटिव मामले सामने आए हैं, जिसमें से कल के यानी 20 जुलाई के 438 मामले और 19 जुलाई के 678 मामले सामने आए हैं। इस तरह बिहार में कुल आंकड़ा जो है वो पहुंच गया 28,564 का। और इस तरह बिहार में जो सक्रिय मामले के जो केस हैं, जो अभी भी एक्टिव हैं, वो पहली बार 10,000 के पार पहुंचे हैं। बिहार में एक्टिव मामलों की संख्या अब 10,000 के पार पहुंच चुकी है। 217 लोगों ने अभी तक कोरोना से अपनी जान गंवाई है बिहार में। कौन से मामले कहां से आए हैं, किस जिले से आए हैं, वो भी हम आपको बता देते हैं। दो तारीखों में आंकड़े आए हैं तो दो तारीखों में ही हम आपको बताएंगे। पहले बात कर लेते हैं 20 जुलाई की, यानी कि कल के मामलों के बारे में जो रिपोर्ट हुए हैं। कल जो आंकड़े आए हैं वो 431 के आंकड़े हैं। उसमें अरवल से 11, बांका से 6, भागलपुर से इक्यावन, बक्सर से 21, दरभंगा से 7, गया से 46, जमुई से 1, जहानाबाद से 26, लखीसराय से 8, मधेपुरा से 11, मधुबनी से 3, मुंगेर से 1, मुजफ्फरपुर से 50, नालंदा से 2, नवादा से 1, पटना से उनहत्तर, पूर्णिया से 11, सहरसा से 26, शेखपुरा से 14, शिवहर से 5, सीतामढ़ी से 11, सुपौल से 8, वैशाली से 14 और वेस्ट चंपारण से 5। इस तरह कल के रिपोर्टेड मामले 25 जिलों के ही हैं। कल 25 जिलों से ही मामले सामने आए हैं जो 431 का है। और 19 जुलाई के जो आंकड़े हैं जो आज साझा किए गए हैं साथ में, वो 31 जिलों से आए हैं। उनमें अररिया से 19, अरवल से 6, बांका से 8, भागलपुर से 30, भोजपुर से 31, बक्सर से 25, दरभंगा से 12, ईस्ट चंपारण से 12, गया से 52, गोपालगंज से 2, जमुई से 23, खगड़िया से 11, किशनगंज से 24, लखीसराय से 5, मधेपुरा से 13, मुंगेर से 4, मुजफ्फरपुर से 61, नालंदा से 8, नवादा से 2, पटना से 61, पूर्णिया से 18, रोहतास से 67, सहरसा से 21, समस्तीपुर से 9, सारण से 32, शेखपुरा से 21, शिवहर से 8, सीतामढ़ी से 16, सिवान से 14, वैशाली से 62, वेस्ट चंपारण से 1। इस तरह 19 जुलाई के रिपोर्टेड मामले 678 नए केस हैं। इस तरह कुल योग हो जाता है एक ग्यारह सौ नौ का। पिछले दो दिन से देखें तो आंकड़ों में थोड़ी बहुत गिरावट आई है कहा जा सकता है, क्योंकि पहले जो आंकड़े कुछ दिन पहले आ रहे थे 10 जुलाई के बाद से, वो 1600, 1700, 1500 इस तरह के आंकड़े थे। लेकिन कल जहां एक के आंकड़े आए थे, वहीं आज 1109 के आंकड़े आए हैं। तो कही जा सकती है कि लॉकडाउन के बाद थोड़ी बहुत आंकड़ों में गिरावट नए पॉजिटिव मामलों के मिलने में हुई है। एक और जानकारी आपको दे दें जो कि मास्क से जुड़ी हुई है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री हर डॉक्टर हर्षवर्धन ने यह जानकारी साझा की है। उन्होंने बताया है कि वॉल्व लगे जो N95 mask हैं वो कोरोना के प्रसार को नहीं रोकते हैं और लोग इसे पहनने से गुरेज करें, लोग इसके जो इस्तेमाल है उससे बचें। उन्होंने क्या लिखा है, क्या ट्वीट किया है, इसकी जन इसको भी हम आपको दिखा देते हैं। उन्होंने लिखा है, वॉल्व लगे N95 mask कोविड 19 के प्रसार को रोकने में सक्षम नहीं है। छिद्रयुक्त श्वसन यंत्र लगा N95 mask corona virus के प्रसार को रोकने के लिए अपनाए गए नियमों के विपरीत है। सभी से आग्रह है कि कपड़े से बने ट्रिपल लेयर मास्क का इस्तेमाल करें व अन्य को इसके प्रति प्रोत्साहित भी करें। तो N95 के वो मास्क जो वॉल्व लगे आए लगे हुए हैं, जैसा कि आप देखते होंगे कि मास्क के ऊपर एक गोला सर्किल आता था, वो जिस भी मास्क में यूज है वो केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री का कहना है कि वो सेफ नहीं है कोरोना के प्रसार को लेकर, तो आप उससे बचें और कपड़े से बने मास्क आप इस्तेमाल करें जो तीन लेयर का है। इसकी उन्होंने अपील की है कि खुद भी करें और दूसरों को भी इस तरह के मास्क इस्तेमाल करने की ही आप प्रोत्साहित करें। तो खबरों से बने रहने के लिए देखते रहिए Bihari news. धन्यवाद।